नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 2 दिसंबर 2021 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। देखिए, आज बहुत डीपली एनालिटिकल आर्टिकल्स नहीं है, बट फिर भी जो भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं वो आपके साथ डिस्कस करूंगा। पहला आर्टिकल है ये जो यूरोपियन यूनियन का बिल्कुल बॉर्डर स्टेट है पोलैंड, इसकी जो बेलारूस के साथ बॉर्डर क्राइसिस चल रही है उसके रिस्पेक्ट में आर्टिकल है। एक्चुअली में अगर आप ईस्टर्न यूरोप का मैप देखो, यहाँ पे आपको यूरोप का मैप नजर आ रहा है। अगर आप ईस्टर्न यूरोप में जाएंगे तो आपको पोलैंड नजर आएगा, पोलैंड यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, और पोलैंड के ईस्ट में पड़ता है बेलारूस। अब बेलारूस यूरोपियन यूनियन में नहीं आता है, लेकिन इस बेलारूस से बहुत सारे इलीगल माइग्रेंट्स पोलैंड के अंदर एंट्री मार रहे हैं। और आपको पता है कि एक बार पोलैंड के अंदर एंट्री मार गए मतलब आप यूरोपियन यूनियन के अंदर एंट्री मार गए, और पोलैंड के अंदर घुसे तो आप फिर आराम से Germany, Austria, check Republic, Slovakia हर जगह जा सकते हो, क्योंकि यूरोपियन यूनियन के अंदर बॉर्डर्स नहीं है। तो इस कंटेक्स्ट में क्राइसिस ही चल गई है। जो यूरोपियन यूनियन है वो अपनी एक्सटर्नल बाउंड्री को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहा है ताकि इलीगल माइग्रेशन ज्यादा ना हो। एंजेला मर्कल के समय पे जर्मनी ने बहुत सारे, आप कह लो, वेस्ट एशिया के इमिग्रेंट्स को नागरिकता दी है। बहुत सारे लोग जर्मनी में जाके सेटल हो गए हैं, परमानेंट वहां के सिटीजन बन गए हैं। तो ये जो क्राइसिस वाले इलाके हैं ना वेस्ट एशिया के, इराक वगैरह आसपास के, वहां से अभी भी बहुत सारे लोग बेलारूस के थ्रू यूरोप में एंट्री मार रहे हैं। उनका फाइनल डेस्टिनेशन जर्मनी है, लेकिन बीच में आता है पोलैंड, और पोलैंड को लेके यहाँ पे बहुत सी पॉलिटिक्स इन्वॉल्व है। फिर ओवरऑल बेलारूस का ये जो साउदर्न हिस्सा है यूक्रेन का, यूक्रेन का भी यहाँ पे थोड़ा बहुत रोल आ रहा है। और यहाँ पे एक और चीज न्यूज में आएगी और वो है ये पाइपलाइन, जिसको आप बोलते हो नॉर्ड स्ट्रीम 2 पाइपलाइन। तो इस हर चीज को हम लोग यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे, इस आर्टिकल को डिटेल में देखेंगे। फिर ओवरऑल सेकंड क्वार्टर के फिगर आ गए। सेकंड क्वार्टर मतलब कि पहला क्वार्टर अप्रैल मई जून, जुलाई अगस्त सितंबर। तो जुलाई अगस्त सितंबर 2021 में इंडियन इकोनॉमी कैसी रही है उसके बारे में कुछ व्यू पॉइंट्स हैं यहाँ पे, इन व्यू पॉइंट्स को देखेंगे। 12 अपोजिशन मेंबर्स को जो यहाँ पे हटा दिया गया है इसके बारे में मैं अलग से डिस्कशन नहीं कर रहा हूं, कल मैं इसके बारे में ऑलरेडी बातचीत कर चुका हूं। नेक्स्ट जो आर्टिकल की बात होगी वो होगी इलाहाबाद हाई कोर्ट के जजमेंट की। यहाँ पे देखिए मैं रिपीट कर रहा हूं आर्टिकल, आप लोग खुद ही कहते हो कि सर कुछ कुछ दिन पे न्यूज को रिपीट करवा दिया करिए, हमारा रिवीजन हो जाता है। तो रिसेंटली इलाहाबाद हाई कोर्ट ने यह बोला कि एक माइनर 10 साल के बच्चे के साथ ओरल सेक्स किया गया जबरदस्ती, तो एक प्रकार का एग्रवेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट था अंडर पॉक्सो एक्ट, लेकिन इसको एग्रवेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट की डेफिनेशन में नहीं रखा। स्पेसिफिकली जो चीज section 5 clause M of the POCSO act में लिखी हुई है उसको यहां पे नहीं माना गया। तो इस कंटेक्स्ट में अपना व्यू पॉइंट दिया है। व्यू पॉइंट किसने दिया है? तो आर के विज साहब ने दिया है, छत्तीसगढ़ के सीनियर आईपीएस ऑफिसर। तो इनके व्यू पॉइंट्स को देखेंगे।
और फिर अब ब्लो टू Kerala's exceptionalism. देखिए कोविड 19 के पैंडेमिक के समय पे शुरुआत से बहुत सारे लोगों ने व्यू पॉइंट दिया कि भाई Kerala की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रही है, Kerala ने पैंडेमिक को बहुत अच्छी तरीके से डील किया है, बट एक्चुअली में Kerala की परफॉर्मेंस इतनी भी अच्छी नहीं है। आज की डेट में आप देखो तो Kerala में बहुत ज्यादा कोविड के केसेस और बहुत ज्यादा डेथ्स। अब कोविड की एक डेथ Reconciliation Exercise चल रही है Kerala के अंदर, जिसमें Kerala में एक्चुअली में कोविड 19 की वजह से कितनी डेथ हुई है इसकी काउंटिंग हो रही है, और इस काउंटिंग के दौरान बहुत सी गड़बड़ खबरें निकल के आ रही है। प्रॉपर तरीके से काउंटिंग यहाँ पे नहीं की जा रही है, डेथ की रिपोर्टिंग को कोविड 19 के कंटेक्स्ट में Kerala में नहीं माना जा रहा है, इस प्रकार की न्यूजें निकल के आ रही है। तो इस पर्टिकुलर न्यूज को देखेंगे। तो ये चार न्यूजें हैं। शुरुआत हम लोग कर रहे हैं in border stand off manufactured refugee crisis. Video पे लाइक और शेयर का बटन जरूर दबा दीजिए दोस्तों। अगर अब तक आपने ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो भाई देखिए, ईस्टर्न यूरोप में टेंशन शुरू हो गई है बेलारूस और पोलैंड के बॉर्डर पे। ये बेसिकली मैंने फोटो अभी इनका बॉर्डर का आपको मैंने यहाँ पे दिखाया है। जो असाइलम सीकर्स हैं, थाउजेंड्स ऑफ असाइलम सीकर्स, वो पोलैंड के अंदर घुसना चाहते हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि एक बार पोलैंड के अंदर घुस गए तो मतलब हम यूरोपियन यूनियन के अंदर घुस गए। यूरोपियन यूनियन के अंदर कोई डोमेस्टिक बाउंड्री तो है नहीं, तो ट्रेन या फिर बस पकड़ के आराम से किसी भी कंट्री में जा सकते हैं। तो एक प्रकार से बेलारूस यहाँ पे मदद कर रहा है यूरोपियन यूनियन में एंट्री पाने के लिए इन असाइलम सीकर्स को। और ऑब्वियस सी बात है, अब बेलारूस ऐसा तो है नहीं, अगर आप यहाँ देखो तो ये बेलारूस है, नीचे पोलैंड है, इधर रशिया है। तो वेस्ट एशिया में लोग पहुँचे हैं, ऑब्वियस सी बात है किसके थ्रू, आपका असल में बेलारूस के साउथ में यूक्रेन है, मैंने शायद, शायद गलत बोल दिया, बेलारूस इधर, पोलैंड इधर, यूक्रेन नीचे, रशिया इधर। तो ऑब्वियस बात है रशिया के माध्यम से लोग बेलारूस में पहुँच रहे हैं और बेलारूस के माध्यम से थ्रू वो पोलैंड में घुसने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पे ज्यादातर जो लोग हैं ना वो है कुर्ड्स। आपको पता है वेस्ट एशिया में टर्की, इराक वगैरह के आसपास के इलाके में बहुत सारे कुर्ड्स हैं, और ये कुर्ड्स यहाँ पे एंट्री पाना चाहते हैं यूरोपियन यूनियन में। इनकी फाइनल डेस्टिनेशन है जर्मनी। जर्मनी में एंजेला मर्कल जी ने कुछ इस प्रकार का माहौल बना दिया है कि वेस्ट एशिया के बहुत सारे रिफ्यूजीज को जर्मनी में नागरिकता दी गई है। जर्मनी में एक्चुअली में असाइलम दिया गया है, over the course of time वो नागरिक भी बन जाएँगे। तो उनको ऐसा लगता है कि एक बार जर्मनी पहुँच जाओ तो जर्मनी में तो हमको जगह मिल ही जाएगी, ठीक है। तो इस कंटेक्स्ट में ईयू के बॉर्डर के अंदर एंट्री मारना बहुत जरूरी है, और उस एंट्री को मारने के लिए बेलारूस के थ्रू पोलैंड में घुसने की कोशिश कर रहे हैं ये माइग्रेंट्स। लेकिन पोलैंड यहाँ पे इन माइग्रेंट्स को पीछे की तरफ ढकेल रहा है। पोलैंड ने वाटर कैनन्स का इस्तेमाल किया, टीयर गैस का इस्तेमाल किया और इन असाइलम सीकर्स को बॉर्डर पे पीछे की तरफ ढकेल दिया। जो बहुत ही ज्यादा बीमार थे उनको नहीं ढकेला है। एक तो फ्रीजिंग टेम्परेचर्स हो रखे हैं, क्या चल रहा है आज, एक दिसंबर को मैं ये वीडियो, दो दिसंबर को मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, भाई ठंड है इस समय पे, और ऊपर से यूरोप के इलाके तो भाई बिल्कुल ही नॉर्दर्न लैटिट्यूड्स में गजब की ठंड है, और उस गजब की ठंड में इन माइग्रेंट्स को पीछे की तरफ ढकेल रहा है पोलैंड, अपने बॉर्डर के अंदर घुसने की कोशिश नहीं दे रहा है। पंद्रह से ज्यादा रिफ्यूजीज की यहाँ पे जाने भी जा चुकी हैं और एक प्रकार की क्राइसिस हो गई है। इस क्राइसिस में यूरोपियन यूनियन इन्वॉल्व है, पोलैंड इन्वॉल्व है, बेलारूस इन्वॉल्व है, रशिया इन्वॉल्व है, यूक्रेन इन्वॉल्व है। आप बोलोगे इतनी कंट्रीज कैसे इन्वॉल्व है सर? तो आप नक्शा देखो ना, आप इस नक्शे में आपको पोलैंड, बेलारूस, यूक्रेन, फिर इधर ईस्ट में रशिया सब नजर आ रहा है, ठीक है, यहाँ पे रशिया भी आपको नजर आ रहा है, ओके। और Poland is basically gateway to European Union, तो पोलैंड तो यहाँ पे इन्वॉल्व होगा ही होगा। तो इस पर्टिकुलर रिफ्यूजी क्राइसिस में बहुत सारी चीजें, ये जो बेलारूसियन प्रेसिडेंट है अलेक्जेंडर लुकाशेंको, इनके ऊपर यूरोपियन यूनियन द्वारा सैंक्शंस लगाए गए। एक्चुअली में वो आपके इलेक्शंस हुए और स्वेतलाना करके अपोजिशन लीडर थी, वो यहाँ पे हार गए। स्वेतलाना के हस्बैंड यूट्यूबर थे, उनको पकड़ के जेल में डाल दिया अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने। तो उनकी वाइफ स्वेतलाना ने इलेक्शंस लड़े, अलेक्जेंडर लुकाशेंको के पीछे भागे तो स्वेतलाना कंट्री छोड़ के भाग गई। अभी के लिए लीडर कौन है बेलारूस के? अलेक्जेंडर लुकाशेंको। अब बेलारूस की लोकेशन कुछ ऐसी है कि वो बहुत स्ट्रेटेजिक हो जाती है। अगर यहाँ है बेलारूस तो इधर है रशिया, और बेलारूस के वेस्टर्न एज से शुरू होता है आपका यूरोपियन यूनियन। तो बेलारूस कौन से खेमे में जाएगा? यूरोपियन यूनियन के खेमे में जाएगा कि रशिया के खेमे में जाएगा? ये एक बहुत बड़ा सवाल रहता है यहाँ पे। रशिया चाहता है हमारे खेमे में रहे, यूरोपियन यूनियन चाहता है हमारे खेमे में रहे। अब अलेक्जेंडर लुकाशेंको इस समय पे एक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड फेमस लीडर नहीं है बेलारूस के अंदर, तो अपनी तानाशाही को चलाने के लिए अलेक्जेंडर लुकाशेंको को व्लादिमीर पुतिन के सपोर्ट की जरूरत है। तो बहुत हद तक यहाँ पे बेलारूस प्रो रशिया नजर आ रहा है, और अगर वो प्रो रशिया हो जाएगा तो वो एंटी यूरोप और एंटी नाटो हो जाएगा। इस समय के लिए देखा जाए तो बेलारूस कंप्लीटली रशिया के ऊपर डिपेंडेंट है, एक प्रकार से क्लाइंट स्टेट की तरह काम कर रहा है रशिया के। लेकिन ऑब्वियस सी बात है, क्लाइंट स्टेट भी कभी-कभी आपके लिए खतरनाक हो सकते हैं। जैसे नॉर्थ कोरिया चाइना का एक क्लाइंट स्टेट है, बट अप्रोप्रिएट कंडीशंस के अंदर नॉर्थ कोरिया चाइना के लिए खतरनाक हो सकता है, हैती यूएस के लिए खतरनाक हो सकता है, उसी लिए उसी प्रकार से बेलारूस रशिया के लिए खतरनाक हो सकता है, कभी भी हो सकता है। ये जो स्ट्रेटेजिक जियोपॉलिटिकल गेम्स हैं ये भाई कभी भी पलट सकते हैं। ओके, अब प्रेसिडेंट लुकाशेंको के ऊपर पोलैंड इल्जाम लगा रहा है कि ये प्रेसिडेंट लुकाशेंको जबरदस्ती माइग्रेंट्स को वॉरसा पोलैंड के अंदर भेजने की कोशिश कर रहे हैं, और इस पर्टिकुलर पूरे के पूरे रिफ्यूजी इंसिडेंट को 2015 की रिफ्यूजी क्राइसिस से कंपेयर किया जा रहा है। 2015 में यूरोपियन यूनियन ने टर्की को पैसे दिए थे और लिबिया के कुछ वॉर लॉर्ड्स को पैसे दिए थे कि भैया आपके यहाँ से जो भर भर के जत्था चला आ रहा है यूरोप के अंदर लोगों का, इसको रोको, इनको यहाँ पे मत भेजो, हमारे पास नहीं है जगह यहाँ पे इन लोगों को रखने की, ठीक है। कुल मिला के अभी के लिए अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने भी यूरोप को बोला था कि ठीक है भाई, सात हजार रिफ्यूजीज को हम वापस भेज देते हैं, जर्मनी में दो हजार रिफ्यूजीज को रिपैट्रिएट कर लो, लेकिन जर्मनी ने और यूरोपियन यूनियन ने मना कर दिया। मतलब कुल मिला के ओवरऑल वेस्ट एशिया में जो केओस चल रहा है उसके चलते बहुत सारे लोग जाना चाहते हैं यूरोपियन यूनियन के अंदर, और यूरोपियन यूनियन यहाँ पे उनको लेना नहीं चाहता है। तो कुल मिला के प्रॉपर क्राइसिस यहाँ पे चल रही है और इस क्राइसिस में और भी बहुत से एलिमेंट्स हैं। रशिया पे यहाँ पे बहुत प्रकार के इल्जाम लगाए जाते हैं। देखिए यूरोप में बहुत हद तक एंटी रशियन एक सेंटिमेंट है। उसका रीजन ये है कि यूरो यूक्रेन के क्रीमियन पेनिनसुला को कब्जा लिया रशिया ने। यूक्रेन का जो डॉनबास रीजन है वहां पे रशियन रेबल्स बहुत हद तक राज कर रहे हैं, तो इसके चलते एंटी रशिया सेंटिमेंट है। लेकिन कुछ कंट्रीज है जैसे कि जर्मनी, वो बहुत हद तक रशिया से आने वाली गैस के ऊपर डिपेंडेंट है। तो बहुत सारे लोग रशिया के ऊपर इल्जाम लगाते रहते हैं कि रशिया ये पूरा का पूरा क्राइसिस फोमेंट कर रहा है, तो ये बेलारस के थ्रू माइग्रेंट्स को यूरोप के अंदर रशिया भेज रहा है। अब यहां पे ऑथर बोल रहा है कि यार रशिया यहां पे क्यों भेजेगा। देखिए रशिया की जर्मनी से बहुत बनती है, उसकी एक वजह है नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन। ये जो नॉर्ड स्ट्रीम टू पाइपलाइन है वो लैंड को स्किप करके समुंदर के रास्ते गैस जर्मनी को बेचने की बात कर रही है। अगर आप इस पर्टिकुलर फिगर को देखो तो ओवरऑल व्योबोबर्ग से ये गैस पाइपलाइन शुरू होगी, गल्फ ऑफ फिनलैंड से होते हुए वो डायरेक्ट जर्मनी में एंट्री मारेगी। तो जो बेलारस और पोलैंड के थ्रू जो गैस पाइपलाइंस आ रही है ना, ये स्किप हो जाएंगी। तो लॉन्ग टर्म में रशिया को जर्मनी के साथ इन्वॉल्व होके बहुत फायदा है। तो यहां पे रशिया ओपनली जर्मनी से क्यों पंगा लेगा? तो कुल मिला के इस पूरे के पूरे इलाके में केओस फैला के फायदा किसको है? फायदा इन कंट्रीज को है जो कि वो चाहते हैं कि यूरोपियन यूनियन और रशिया के बीच में रिश्ते अच्छे ना हो, और उसमें यूएसए सबसे बड़ा नाम आता है। तो ऑथर शायद यहां पे ये सजेस्ट करने की कोशिश कर रहा है कि जो भी क्राइसिस यहां पे चल रही है, इस क्राइसिस को जबरदस्ती फोमेंट किया जा रहा है कुछ प्लेयर्स के द्वारा। रशिया के अपने कंसर्न से रशिया क्या बोल रहा है? रशिया ये बोल रहा है कि भाई देखिए हम बहुत वरीड हैं। क्यों वरीड है? रशिया को यूक्रेन से प्रॉब्लम है। क्यों प्रॉब्लम है? तो ये जो यूक्रेन इधर है और रशिया इधर है, तो ये जो ईस्टर्न डॉनबास वाला रीजन है यूक्रेन का, मिन्स्क एग्रीमेंट के थ्रू यहां पे बोला गया कि जो रशियन एथनिसिटी के लोग रहते हैं उनको साइजेबल अमाउंट ऑफ ऑटोनॉमी दी जाएगी, लेकिन यूक्रेन शायद ये ऑटोनॉमी देने के मूड में है नहीं। तो रशिया ने अपने बॉर्डर पे बहुत सारी फोर्सेस को डिप्लॉय कर रखा है, जरूरत पड़ी तो रशिया उन फोर्सेस को अंदर लड़ाई करने के लिए भेज देगा। तो डोनेट्स और डॉनबास के इलाकों में, अच्छा ये जो डॉनबास वाला इलाका है यहां पे डोनेट्स और लुहांस्क, इन दो जगहों पे ज्यादा प्रॉब्लम चल रही है।
तो नाटो एक तरफ खड़ा है, एक तरफ रशिया खड़ा है, बीच में यूक्रेन कह रहा है हमको बचाओ। यूक्रेन की मदद के लिए नाटो ओपनली तो नहीं आ रहा, लेकिन नाटो बोल रहे हैं कि हाँ भाई हम आपके साथ हैं, लड़ो तुम लड़ो। तो कुल मिला के हर प्लेयर के अपने अपने यहाँ पे रोल है। यूक्रेन परेशान है कि क्रीमिया छीन लिया है, कहीं ये डोनेट्स और लुहांस्क भी हमसे ना छीन ले। रशिया कह रहा है कि तुमने मिन्स्क एग्रीमेंट के प्रोविजंस को नहीं माना है, तो इस पर्टिकुलर इलाके के लोगों को तुम ऑटोनॉमी नहीं दे रहे हो, तो हम यहाँ घुस के इसको कब्जा लेंगे। एक इनडायरेक्टली तरीके से रशिया यहाँ पे कह रहा है। यूक्रेन कह रहा है कि अगर तुमने ऐसा किया तो हम गैस पाइपलाइन बंद कर देंगे। जर्मनी टेंशन में कि पोलैंड से आने वाली गैस पाइपलाइन बंद होगी, हमें गैस कहां से मिलेगी? तो जर्मनी ने बोला हम नॉर्ड स्ट्रीम टू बना लेंगे रशिया के साथ मिलके। हालांकि ऐसा नहीं है कि जर्मनी हर पॉइंट पर रशिया को सपोर्ट ही करता है, बहुत सारे स्ट्रेटेजिक इश्यूज में जर्मनी ने रशिया के अगेंस्ट बोला है। जैसे आपको एक नाम याद होगा एलेक्सेई नवलनी, जो कि पुतिन के अगेंस्ट बात करते हैं, तो उसको बहुत फेवर किया था जर्मनी ने। तो कुल मिला के इस पूरे के पूरे डोमेन में बहुत सी क्राइसिस ओरिजिनेट हो रही है। अगर पोलैंड के पर्सपेक्टिव से बात की जाए तो ये जो पूरा का पूरा इवेंट हुआ है ना, इलीगल माइग्रेंट्स आने वाला बेलारूस से, इसमें पोलैंड को काफी फायदा हो गया। देखिए पोलैंड एक आप कह सकते हो मतलब कंजर्वेटिव टाइप का देश है, तो वहां पे अबॉर्शन लॉज बहुत सारे हैं। पोलैंड के अंदर आप देखो बहुत सारे होमोफोबिक लेजिस्लेशन है, एलजीबीटी फ्री जोन्स हैं, ठीक है, अबॉर्शंस के ऊपर बैन है। तो जितना लिबरल यूरोप है उतना लिबरल पोलैंड नहीं है। तो पोलैंड की लिबरल ना होने की वजह से यूरोपियन यूनियन के साथ अक्सर कर उसके इश्यूज होते रहते। लेकिन यहाँ पे जब माइग्रेंट्स को रोकने की बात आई तो एक बार को फिर से लगा कि हाँ भाई पोलैंड और बाकी यूरोपियन यूनियन के बीच में रिश्ते अच्छे हो जाएंगे। तो कुल मिला के यहां पे अगर आप देखो तो Russia, Poland, European Union, Germany, ये सारे के सारे प्लेयर्स इन्वॉल्व हैं और इनका आपस में कोऑर्डिनेट करना जरूरी है ताकि भाई इस डॉनबास रीजन में फिर से लड़ाई ना शुरू हो जाए, गैस का फ्लो रशिया से यूरोप की तरफ होता रहे और इन माइग्रेंट्स के साथ भी एक लिमिट से ज्यादा अत्याचार ना हो। और इसके बीच में कोई एक बैलेंस सॉल्यूशन ढूंढने की जरूरत है जो कि अभी के लिए तो नहीं मिल पा रहा है। ये पर्टिकुलरली यहां पे बताया गया। नेक्स्ट बात करते हैं road to recovery. Policy makers must boost demand supportive measures to ensure recovery sustains. देखिए लेटेस्ट जीडीपी और जीवीए एस्टिमेट्स निकल के आ गए हैं, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट और ग्रॉस वैल्यू एडेड। आप में से बहुत सारे लोग बोलोगे सर जीडीपी और जीवीए में फर्क क्या होता है, तो मैं आपको बोलूंगा कि मेरी रमेश सिंह की सीरीज देखिए जाके, उसकी शुरुआती वीडियोस में मैंने आपको बहुत डिटेल में समझाया है what's the difference between GDP and GVA. बहरहाल ये जो 2021-22 फाइनेंशियल ईयर है, इसके सेकेंड क्वार्टर में जो जीडीपी एक्सपेंड हुई है वो 8.4% एक्सपेंड हुई है और ओवरऑल इसमें एक बेस इफेक्ट रिस्पॉन्सिबल है। ये जो सेकंड क्वार्टर था, पहला क्वार्टर होता है अप्रैल मई जून, दूसरा जुलाई अगस्त सितंबर। तो जो जुलाई अगस्त सितंबर 2020 का था उसमें 7.4% कॉन्ट्रैक्शन हुआ था, घटावट हुई थी पिछले साल से।
और इस बार 8.4 परसेंट इकोनॉमी बढ़ी है when compare to 2020। लेकिन ओवरऑल हमें यहाँ पे रिकवरी देखनी है with respect to pre pandemic period. Pandemic से पहले इकोनॉमी कहाँ थी और पैंडेमिक के बाद इकोनॉमी कहाँ है, इसको यहाँ पे समझना जरूरी है। तो अगर आप 2019-20 फाइनेंशियल ईयर की बात करो तो 2019-20 फाइनेंशियल ईयर के सेकेंड क्वार्टर में जो जीडीपी थी उससे इस साल की 2021-22 की जीडीपी 0.3 परसेंट ज्यादा है। और अगर आप यही फिगर जीवीए के पर्सपेक्टिव से देखोगे तो जीवीए 0.5 परसेंट ज्यादा है। मतलब जुलाई से सितंबर का पीरियड जो 2019 का था जीवीए का, उसके कंपैरिजन में 2021 0.5 परसेंट ज्यादा है। मतलब प्री पैंडेमिक 2019-20 में जो ओवरऑल जीडीपी और जीवीए लेवल्स थे quarter two of financial year के, उससे ज्यादा इस साल हो चुके हैं। मतलब प्री कोविड टाइम से हम एक्सपेंशन कर सकते हैं, भले ही वो थोड़ा कम एक्सपेंशन है बट हम कर रहे हैं। मैन्युफैक्चरिंग की बात की जाए तो ये ग्रॉस वैल्यू एडेड में सेकंड लार्जेस्ट शेयर रखता है और ये यहाँ पे इंप्रूव हुआ है। 3.9 परसेंट का एक्सपेंशन देखने को मिला है जीवीए के अंदर। बहुत सारे ऐसे सेक्टर्स हैं जिनकी में इंप्रूवमेंट अभी होना बाकी, जैसे कंस्ट्रक्शन सेक्टर की बात की जाए, कंस्ट्रक्शन सेक्टर बहुत सारी जॉब्स देता है, तो प्री पैंडेमिक लेवल से अभी भी ये सतहत्तर हजार करोड़ कम है, लेकिन इंप्रूव हो रहा है। अब इस इंप्रूवमेंट में रोड़ा डाल सकता है एक एलिमेंट, एक नया प्लेयर यहाँ पे आ गया जिसका नाम है ओमिक्रॉन। नाम तो आपने सुना ही होगा ओमिक्रॉन का। तो Omicron may be a problem in coming days for industrial development and economy progress. कितनी प्रॉब्लम यहाँ पे ओमिक्रॉन इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट में डालेगा ये तो भाई देखो आगे आने वाले समय में ही पता चलेगा। यहाँ पे एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, वो है प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। देखिए गवर्नमेंटल एक्सपेंडिचर 2020 में तो बहुत तेजी से बढ़ा था जब नया नया कोरोना फैला था, लेकिन 2021 में गवर्नमेंट कंजम्पशन एक्सपेंडिंग बहुत ज्यादा हुई नहीं है। गवर्नमेंट अपने फाइनेंसेस को कंसोलिडेट कर रही है। गवर्नमेंट कह रही है कि भाई हम उधार ले लेके तुमको इकोनॉमी में पैसा उतारते रहें तो उसका क्या मतलब है। तो देखिए गवर्नमेंट कंजम्पशन स्पेंडिंग अभी के लिए थोड़ा कम हो गई है, specially when compare to fiscal year 2020-21। यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, और इसमें एसेंशियल आइटम से लेके लग्जरी गुड्स हर चीज की शॉपिंग आती है। अब मेरे आपके जैसे लोग मार्केट में जाके सामान खरीदेंगे तभी तो मैन्युफैक्चरर सामान बनवाएगा। अब मान लो मैं जाके स्कूटी खरीद रहा हूं, आप स्कूटी खरीद रहे हो, तो स्कूटी की डिमांड मार्केट में बढ़ेगी, तो मैन्युफैक्चरर्स स्कूटी बनाएँगे, तो जो मैन्युफैक्चरर स्कूटी बनाएँगे वो गुड्स खरीदेंगे मार्केट से, बहुत सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट देंगी, तो ओवरऑल इकोनॉमिक एक्टिविटी अच्छी होगी। तो डिमांड के ऊपर डिपेंड करता है कि मार्केट में इकोनॉमी लेवल और सेंटिमेंट कैसा चल रहा है।
अगर डिमांड ज्यादा है तो ऑब्वियस सी बात है इकोनॉमी भी अच्छी चल रही होगी। लेकिन इसके लिए प्राइवेट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर बढ़ाना पड़ेगा और उसके लिए लोगों को पैसा डालना पड़ेगा, और लोगों के हाथ में पैसे हैं नहीं, पैंडेमिक के चलते इनकम कम हो गई है, डिमांड भी कम हो गई है, लोगों की जेब में पैसा कम है। जब तक लोगों की जेब में पैसा नहीं आएगा तब तक ओवरऑल डिमांड यहाँ पे नहीं बढ़ेगी। इसी पैसे को डालने के लिए सरकार ने स्पेंडिंग ज्यादा की थी, बट ऑब्वियस सी बात है सरकार की भी स्पेंडिंग करने की एक हद है। सरकार कभी भी पैसा निकाल के खर्च करती जाए ऐसा नहीं हो सकता। तो ये सब बातें यहाँ पे बताई गई। फिर जो पीएमआई डाटा रिलीज किया गया है आईएचएस मार्केट के द्वारा, इसमें भी कुछ वार्निंग्स है। इनका ये बोलना है कि जो इनपुट कॉस्ट है रॉ मटेरियल की वो बढ़ रही है, तो इस इनपुट कॉस्ट को बढ़ने की वजह से मैन्युफैक्चरर्स फाइनल प्रोडक्ट्स को महँगा कर देंगे और फाइनल प्रोडक्ट्स महँगे हो जाएँगे तो इन्फ्लेशन बढ़ेगा, इन्फ्लेशन बढ़ेगा तो लोगों की परचेजिंग पावर कैपेसिटी और कम होगी, तो प्राइवेट कंजम्पशन एक्सपेंडिचर और कम हो जाएगा। ये सब बातें यहाँ पे बताई गई हैं। अगले आर्टिकल की तरफ चलते हैं। आप ब्लो टू केरला's एक्सेप्शनलिज्म, यहाँ पे देखिए ज्यादा कुछ नहीं बताया गया। यहाँ पे Kerala स्टेट की कोविड 19 की डेथ्स की रिपोर्टिंग को लेके इसकी क्रेडिबिलिटी को क्वेश्चन किया जा रहा है। Kerala के अंदर जो डेथ Reconciliation Exercise हुई है बेसिकली 22 अक्टूबर से हो रही है, तो 22 अक्टूबर से लेके अब तक Kerala ने 10,678 और डेड लोगों को काउंट किया। वैसे देखा जाए तो अब तक Kerala में total, total 39,955 Covid 19 deaths report की गई है, जिसमें से 22 अक्टूबर से लेकर अब तक की जो काउंटिंग चल रही है 10,678 तो वहीं से आ गई हैं। लेकिन उसके बावजूद भी ऐसा बताया जा रहा है कि बहुत सारी जेन्युइन डेथ एप्लीकेशंस को यहाँ पे रिजेक्ट कर रही है Kerala की सरकार। Kerala अब तक का सेकेंड हाईएस्ट कोविड से रिलेटेड मरने वाले नंबर्स को यहाँ पे कमांड करता है। जो स्टेट की डेथ ऑथराइजेशन कमेटी है ना, इसको अब तक 26,000 अपील्स मिली है। मतलब 26,000 लोगों ने एप्लीकेशन डाली है कि भाई इस पर्टिकुलर इंडिविजुअल की कोविड की वजह से डेथ हुई है। लेकिन इन 26,000 एप्लीकेशंस में से 7,000 एप्लीकेशंस को ही Kerala की सरकार ने स्क्रूटनी के लिए कंसीडर किया है। मतलब यहाँ पे Kerala के एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर एक सीरियस इल्जाम लगाया जा रहा है कि जो जेन्युइन कोविड 19 की वजह से डेथ्स हुई है ना, उनको कोविड 19 से रिलेटेड राज्य की सरकार मान ही नहीं रही है। और ओवरऑल इससे Kerala की जो ओवरऑल इमेज है पब्लिक हेल्थ को लेके वो हिलती है। यहाँ पे हो सकता है कि सरकार अपनी इमेज को सुधारने के लिए रियल लेवल्स ऑफ डेथ्स को छुपाने की कोशिश करे, ठीक है ना। जब भी सरकार इस प्रकार की कोई चीज करती है तो एपिडेमियोलॉजिस्ट और पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट्स भाई रोल में आ जाते हैं। ऐसा बोला जाता है कि जो राज्य का एडमिनिस्ट्रेशन है वो true picture of the impact of pandemic को नहीं दिखा रहा है, चीजों को छुपाने की कोशिश कर रहा है, ठीक है।
Kerala के डिस्ट्रिक्ट्स की बात की जाए तो वहाँ पे कोविड 19 का इंसिडेंट्स बहुत ज्यादा है, लेकिन उससे रिलेटेड डेथ्स बहुत कम दिखाई जा रही हैं। डेथ की reporting districts by districts vary कर रही है। कुल मिला के एक ऐसा स्टेट जहाँ के पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट पूरे दुनिया में अपनी चेस्ट थंपिंग करके बोलते हैं, पूरे इंडिया में चेस्ट थंपिंग करके बोलते हैं कि हमारा पब्लिक हेल्थ सिस्टम बहुत अच्छा है, वहाँ पे डेली के बेसिस पे 20 से 30 डेथ्स कैसे हो रही हैं। ऐसा बताया जा रहा है कि भाई बहुत सारे कोविड 19 पेशेंट्स तो ऐसे थे जो कि होम आइसोलेशन में थे, सीवियर केसेस थे और वो सही समय पे हॉस्पिटल नहीं पहुँच पाए या उनको हॉस्पिटल में एडमिशन नहीं मिल पाया, इसकी वजह से उनकी मृत्यु हो गई। तो इस पर्टिकुलर फैक्ट के बारे में जब Kerala के एडमिनिस्ट्रेशन को पता था तो उस एडमिनिस्ट्रेशन ने उसको सुधारने के लिए क्या किया, इसकी कोई पुख्ता जानकारी नहीं है। हालाँकि डेफिनेटली बात की जाए तो कुछ हद तक Kerala का रिस्पॉन्स बहुत अच्छा था। Kerala ने टेस्टिंग में, सर्वेलांस में, हॉस्पिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को इंप्रूव करने में, ऑक्सीजन की कोई शॉर्टेज ना हो, इसको मेंटेन करने में बाकी देश से अच्छा परफॉर्म किया है। But when it comes to COVID 19 death, हालात बहुत खराब है। क्योंकि देखिए, एक सीनियर क्लिनिशियन का यहाँ पे बोलना है कि सीवियर कोविड 19 केसेस में कुछ हद तक मॉर्टेलिटी Kerala में 100% पहुँच गई है। पब्लिक हॉस्पिटल्स के अंदर जिसके साथ भी इन्वेजिव मैकेनिकल वेंटिलेशन हुआ है और वो सीवियर कोविड 19 से सफर कर रहा था, वो यहाँ पे मर चुका है। दिन के बेसिस पे 20 से 25 लोग मर रहे हैं। और सबसे खास बात यहाँ पे यह है कि आईसीयू में जहाँ पे 20 से 25 पेशेंट्स एडमिटेड है, वहाँ पे केवल 2 नर्स हैं। तो ज्यादा लोगों को ट्रेनिंग करने की जरूरत है, क्रिटिकल टीम्स बनाने की जरूरत है कोविड 19 से रिलेटेड, और इंटेंस रिस्पॉन्स देने की जरूरत है ताकि जो स्पीड में मौतें हो रही Kerala के अंदर उनको कुछ हद तक रोका जा सके। और फाइनल आर्टिकल आर के विज साहब का एक छोटा सा रिवीजन यहाँ पे। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने रिसेंटली डिसीजन दिया कि 10 साल के बच्चे के साथ जो एग्रेवेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट हुआ था अंडर पॉक्सो एक्ट, वो section 5M of the POCSO act के द्वारा clearly aggravated penetrative sexual assault में आता है। यहाँ पे जो बच्चा था वो 12 साल से कम उम्र का था और section 5M of the POCSO act ने साफ-साफ लिखा है कि 12 साल के बच्चे के साथ, 12 साल तक के बच्चे के साथ अगर कोई सेक्सुअल एक्टिविटी होती है तो उसको एग्रेवेटेड पेनिट्रेटिव सेक्सुअल असॉल्ट में रखा जाएगा और कम से कम 10 साल की सजा दी जाएगी, लाइफ इंप्रिजनमेंट, उम्र कैद भी दी जा सकती है। लेकिन जो इलाहाबाद हाईकोर्ट के जज हैं अनिल कुमार ओझा, इन्होंने सेक्शन 3 से लेकर सेक्शन 10 ऑफ द पॉक्सो को कोट किया, लेकिन सजा फिर भी उसके हिसाब से नहीं सुनाई। अनिल कुमार झा के हिसाब से putting penis into mouth does not fall into the category of aggravated penetrative sexual assault. ये बिल्कुल गलत इंटरप्रिटेशन है, इसको यहाँ पे रोकने की जरूरत है। आर के विज साहब यहाँ पे बोल रहे हैं कि पॉक्सो एक्ट बना था बच्चों को सेक्सुअल असॉल्ट से बचाने के लिए, हैरेसमेंट से बचाने के लिए, पोर्नोग्राफी से बचाने के लिए, और ओवरऑल अगर कोई जज पॉक्सो की डेफिनेशंस के हिसाब से या प्रोविजंस के हिसाब से यहाँ पे सजा नहीं सुनाता है तो उसको अपने रीजंस कोट करके बताने पड़ेंगे कि वो क्यों नहीं सुना रहा है। इनफैक्ट पॉक्सो के सेक्शन 42 में अल्टरनेटिव पनिशमेंट की बात की गई है। इनफैक्ट यहाँ पे आर के विज साहब बोल रहे हैं कि जब भी मान लो पॉक्सो एक्ट के अंदर या किसी और एक्ट के अंदर किसी पर्टिकुलर ऑफेंस को लेकर एक बड़ी सजा दी हुई है तो इंडियन पीनल कोड को भी अप्रोप्रिएटली अमेंड करके बड़ी सजा का प्रावधान किया जाता है। इंडियन पीनल कोड के होने के बावजूद पॉक्सो क्यों बनाया गया? ताकि बच्चों के अगेंस्ट जो क्राइम्स हैं उनको सीरियसली लिया जा सके, और इस कंटेक्स्ट में आईपीसी को भी रेलेवेंटली अमेंड किया जाता है। तो इस केस में इलाहाबाद हाई कोर्ट का जज ये बोल के कि ये एग्रेवेटेड पेनिट्रेटिव असॉल्ट नहीं है, जो कम से कम 10 साल की सजा देनी चाहिए थी उसको सात ही साल का कर रहा है, ये बिल्कुल गलत है, इसको रोकने की जरूरत है। ओवरऑल सुप्रीम कोर्ट ने अभी रिसेंटली एक जजमेंट दिया है कि skin to skin physical contact होना जरूरी नहीं है, आपकी इंटेंट के हिसाब से आपका क्राइम डिसाइड होगा। उसी प्रकार से यहाँ पे जो section five M of the POCSO को इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इग्नोर किया है, ये बिल्कुल भी सही नहीं है, इसको इमीडिएट बेसिस पे करेक्ट करने की जरूरत है। एक और बहुत लीगल बात यहाँ पे बोली है, देखिए कोर्ट्स यहाँ पे मिनिमम पनिशमेंट प्रिस्क्राइब से नीचे नहीं जा सकती। पहले क्या था, अच्छा आईपीसी के अंदर क्या लिखा हुआ है, आईपीसी के अंदर जब भी कोई केस चलता है तो एक जज के पास यह सहूलियत होती है कि जितना भी मिनिमम पनिशमेंट किसी क्राइम के लिए प्रिस्क्राइब्ड है उससे कम जज दे सकता है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने state of Rajasthan versus Vinod Kumar में साफ-साफ एक बात बोली थी कि जितना मिनिमम प्रिस्क्राइब्ड आपका सजा है उस मिनिमम प्रिस्क्राइब सजा से कम सजा अगर आप दे रहे हो किसी कैदी को तो उस केस में आपको रीजन बताने पड़ेंगे। और पॉक्सो में जो सजा दी जाती है वो तो बहुत सीरियस नेचर की होती है, तो पॉक्सो में अगर किसी क्राइम की मिनिमम सजा 10 साल थी और आपने यहाँ पे 7 साल करा है तो ये तो आप पहली बात तो लीगली कर नहीं सकते, और उसके बाद आपने इसके रीजन भी नहीं दिए, तो ये यहाँ पे नहीं होना चाहिए, आर के विज साहब बोल रहे हैं। तो ये था आज का Editorial Discussion दोस्तों, thank you for watching. ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस video को शेयर करिएगा, आप अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। आशा करता हूं आपको वीडियोस अच्छी लग रही होंगी। गुड।